नमस्कार, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो के साथ। यहाँ पे आपने जो थंबनेल पे डिज़ाइन देखा था उसी के बारे में डिटेल में आपको बता देता हूँ। तो ये प्लान रहेगा इसका, और जिसका एक्चुअल हमारा जो एरिया है टोटल वो 30 बाई 60 फीट का है और यहाँ पे सिंगल फ्लोर का डिज़ाइन बनाया गया है। देख सकते हैं यहाँ पे प्लान में क्या क्या है। फ्रंट में गार्डनिंग के लिए स्पेस रहेगा, एक छोटा टॉयलेट रहेगा, उसके बाद गेस्ट रूम है और फ्रंट से ही यहाँ पे कार पार्किंग एरिया और सीढ़ियाँ हैं, हॉल है, उसके बाद स्टोर रूम है, किचन है, पूजा रूम और पीछे दो बेडरूम और आपका जो पीछे टॉयलेट बाथरूम अटैच होंगे दोनों रूम के साथ, और वॉश एरिया भी इसके अंदर इंक्लूड है। तो आइए अब इसका जो थ्री प्लान है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। Please subscribe our channel and press the bell icon. तो आज का जो हमारा डिज़ाइन है, वीडियो में पहले ही बता चुका हूँ, तीस बाई साठ का है। फ्रंट इसका जो तीस फीट की जो चौड़ाई है इसकी, और इसकी जो लंबाई है वो साठ फीट की है। थ्री साइड पैक्ड house है। यहाँ पे रमेश कुमार जी ने हमसे इस डिज़ाइन को बनवाया है फर्रुखनगर के लिए। और ऊपर यहाँ पे आप देख सकते हैं वाटर टैंक है और नीचे ममटी बनाई गई है। बाकी सिंगल फ्लोर का डिज़ाइन है हमारा, जो रेजिडेंशियल पर्पज के लिए है। इसके अंदर क्या-क्या बनाया गया है वो मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा, एक-एक चीज़ के बारे में बताऊंगा। फ्रंट से अगर हम बात करें तो चलिए मैं आपको इसके अंदर ले चलता हूं और वहीं से आपको एक-एक चीज़ के बारे में बता देता हूं। तो यहाँ से हमारा मेन गेट रहेगा और मेन गेट में जैसे हम एंटर करते हैं, साइड की अगर बात करें तो यहाँ पे फ्रंट में पार्क यानी गार्डनिंग के लिए स्पेस बनाया गया है। तो ये स्पेस रहेगा गार्डनिंग के लिए। और जो बाकी की इसकी जो साइज़ की मेजरमेंट डिटेल है वो प्लान में आपको मिल जाएंगी। प्लान मैं आपको वीडियो के शुरू में दिखा चुका हूँ और अगर आपको प्लान चाहिए तो उसके लिए आपको हमारे WhatsApp number पे संपर्क करना होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं साइड में यहाँ पे कार पार्किंग एरिया आपको दिखाई दे रहा है। तो ये पोर्च एरिया है और यहीं से हमारी सीढ़ियाँ रहेंगी। यहाँ अगर इस एरिया की हम बात करें तो यहाँ पे हमारा गेस्ट रूम रहेगा और गेस्ट रूम के बगल में तो यहाँ पे एक छोटा टॉयलेट बाथरूम रहेगा। बाहर देखेंगे तो वॉश बेसिन मिल जाएगा आपको और मिरर लगा सकते हैं। तो यहाँ पे ये एक कॉमन यूज के लिए टॉयलेट रहेगा फ्रंट में। इस तरीके का आप यहाँ पे बनवा सकते हैं। अगर आपका कोई गेस्ट आता है तो वो इसको इस्तेमाल कर सकता है यहाँ से, आपके गेस्ट रूम से। यहाँ पे मैं पहले आपको गेस्ट रूम है हमारा जो यहाँ पे डिज़ाइन किया है वो दिखा देता हूँ।
तो ये मुख्य दरवाज़ा रहेगा गेस्ट रूम के लिए, एक दरवाज़ा अंदर से भी रहेगा जो सामने आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखें इसको, ये जो गेस्ट रूम है और इसके कॉर्नर में आप देख सकते हैं अलमारी बना सकते हैं जो कि पीछे किचन की तरफ अंदर की गई है। यहाँ से लगभग पौने चार फीट की चौड़ाई में ये अलमारी है और ऊपर छत तक इसको आप बनवा सकते हैं। उसके बाद में ये जो पूरा सेटअप है हमारा, ये जो गेस्ट रूम का, ये देख आप चाहें तो यहाँ पे एक बेड भी रख सकते हैं, छोटे सोफा रख सकते हैं या फिर पूरा ओपनली इसको पूरा सोफा लगा के आप बनवा सकते हैं। तो इस तरीके का सोफा इसके अंदर आपका एडजस्ट हो जाएगा। और फ्रंट की जो सामने की दीवार है, यहाँ पे जो सेंटर की पोर्च और गेस्ट रूम के बीच की, वहाँ पे आप टीवी पैनल लगा सकते हैं। ये जो दरवाज़ा है ये पीछे हॉल की तरफ खुलेगा। उसके बाद यहाँ पे आप चाहें तो जो छत है उसका जो डिज़ाइन है वो भी मॉड्यूलर में बनवा सकते हैं, जैसा कि आप इस वीडियो के अंदर देख पा रहे हैं। तो ये छत का डिज़ाइन है, अगर आप ऐसा बनवाना चाहें, अदरवाइज आप सिंपल भी रख सकते हैं। तो ये तो है हमारा गेस्ट रूम। उसके बाद चलिए वापस आपको मैं बाहर ले चलता हूँ और बाहर से जो हमारा कार पार्किंग का स्पेस है वहाँ से एंटर करके पूरे घर के अंदर आपको ले चलता हूँ। तो ये गार्डनिंग एरिया है, जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ। इसके बाद यहाँ पे ये कार पार्किंग स्पेस है, पोर्च है। तो ये मुख्य है हमारा जो अंदर जाने के लिए रास्ता होगा घर के अंदर जाने के लिए। यहीं से हमारी सीढ़ियाँ ऊपर गई हैं, तो बाद में आएंगे सीढ़ियों पे, पहले यहाँ पे देख लेते हैं। जैसे ये मुख्य दरवाज़ा है हमारा घर के अंदर एंट्री करने के लिए, दो दरवाजे यहाँ पे लगाए गए हैं, एक ग्लास पैनल वाला, एक फिक्स्ड है जो दरवाज़ा। ये देख सकते हैं यहाँ पे एक दरवाज़ा बंद है और एक दरवाज़ा खुला है, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ से। तो इस तरीके का आप दरवाज़ा यहाँ पे लगवा सकते हैं ताकि आपको बाहर से जो आता है उसके बारे में भी जानकारी रहे, आता जाता दिखाई दे। उसके बाद ये जो दरवाज़ा था ये गेस्ट रूम की तरफ खुलेगा हमारा, जो कि हम देख चुके हैं। तो आइए वापस चलते हैं और जो अंदर के पार्टीशन हमने बनाए उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हॉल है हमारा, डाइनिंग हॉल है। इसके एक साइड पे यहाँ पे किचन है और एक छोटा पूजा रूम रहेगा आपका। यहाँ पे देख लें डाइनिंग हॉल, ये किचन है, साइड में पूजा रूम था जो कि आप देख चुके हैं। तो किचन का जो साइज है थोड़ा रैंडम एरिया में बना है, क्योंकि इसके पीछे यहाँ पे वॉश बेसिन जो पूजा रूम है इसके अंदर से ही निकाला गया है, तो थोड़ा स्पेस आप इसको एडजस्ट करना पड़ेगा। और वैसे काफ़ी अच्छे स्पेस के अंदर है किचन, मॉड्यूलर स्टाइल का किचन आप बना सकते हैं।
नेक्स्ट जो है हमारा यहाँ पे किचन के सामने वॉश बेसिन आपका आ जाएगा और एक जो बेडरूम है यहाँ पे एक पीछे दो बेडरूम हमारे फर्स्ट बेडरूम रहेगा। यहाँ से अगर आप देखेंगे तो जो दोनों बेडरूम है, दोनों बेडरूम के साथ टॉयलेट बाथरूम अटैच्ड है। यहाँ से पहले मैं आपको जो पीछे का टॉयलेट बाथरूम है, ये इसके अंदर जो छः बाई छः का टॉयलेट बाथरूम जो हमने एडजस्ट किया है पीछे के स्पेस के अंदर। और ये जो टॉयलेट बाथरूम है वेंटिलेशन के लिए भी इसमें स्पेस दिया गया है, ऊपर डक्ट छोड़ दिया गया है साइड में एक रोशनदान। तो ये टॉयलेट बाथरूम रहेगा, यहाँ पे आप टाइल वगैरह जो चाहें अपनी इच्छा अनुसार लगवा सकते हैं। तो ये शावर वगैरह यहाँ पे आप रख सकते हैं। और चलिए अब आपको जो रूम है वो मैं दिखाता हूँ। सामने अगर आप देखेंगे तो किचन के साइड में यहाँ पे आप एक बड़ी वार्डरोब बनवा सकते हैं जो यहाँ वीडियो में आपको दिखाई दे रही है। और ये आपका बेड होगा। टेबल चेयर भी आप रखना चाहें तो इस रूम में आसानी से रख सकते हैं, काफ़ी बड़ा रूम है। और पीछे की बात करें तो पीछे पूरा ओटीएस है, बिल्कुल ओपन टू स्काई खाल, खाली एरिया है यहाँ पे। इसे वॉशिंग के लिए बनाया गया है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, वॉशिंग मशीन है, टब है और ऊपर से पूरा खुला है, वेंटिलेशन के लिए भी बेस्ट ऑप्शन रहेगी आपके लिए। तो ये एरिया है पीछे का ओपन हमारा, छः फीट चौड़ाई में है। तो यहाँ पे आपको स्पेस मिल जाता है कपड़े सुखाने के लिए। और पीछे जो आप एक खिड़की और दरवाज़ा देख रहे हैं वो दूसरे बेडरूम का, चलिए वो बेडरूम भी मैं आपको दिखा देता हूँ, वहाँ पर चलते हैं। और यहाँ से कूलर वगैरह लगाने के लिए खिड़कियाँ दोनों रूम में आपको मिल जाती हैं। नेक्स्ट यहाँ से चलते हैं, ये हॉल है हमारा, डाइनिंग एरिया है। और यहाँ से होते हुए इस जो सेकंड बेडरूम है हमारा, सेकंड बेडरूम में चलते हैं। अब सेकंड बेडरूम में एक और चीज़ जोड़ दी गई है, यहाँ पे स्टोर रूम भी इसके साथ ही ज्वाइंट है, तो वो भी दिखा देता हूँ आपको मैं। चलिए पहले रूम देख लेते हैं। इस रूम की अगर हम बात करें तो देखिए जो दोनों रूम हैं साइज में बिल्कुल सेम है, पीछे जाने के लिए दरवाज़ा खिड़की भी सेम है और जो टॉयलेट बाथरूम अटैच है वो भी बिल्कुल सेम साइज के सेम स्टाइल के रखे गए हैं। तो यहाँ पे सामने इस बेडरूम में अगर पीछे की हम बात करते हैं तो यहाँ पे टॉयलेट बाथरूम है, बिल्कुल जो पिछले रूम में हमने देखा था वही साइज, वही स्टाइल, वही डिज़ाइन, वही इसके अंदर जो आइटम है वो इसके अंदर इंक्लूड किए गए हैं। और फ्रंट जो सेंटर की दीवार है दोनों बेडरूम के, वहाँ पे आप टीवी पैनल लगा सकते हैं जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे स्टोर रूम की तरफ की। स्टोर रूम की तरफ एक आप अलमीरा बाहर बेडरूम में लगा सकते हैं, बाकी जो स्टोर रूम है उसमें आपका जो स्टोरेज से रिलेटेड आपका जो भी सामान है वो रख सकते हैं। काफ़ी बड़े साइज का सात बाई दस का आपका लगभग स्टोर रूम आपको मिल जाता है। स्टोर रूम से खिड़की लगा सकते हैं आप हॉल की तरफ, जो कि यहाँ पे हमने लगाई है। ये देखिए ऑप्शनल है, आप चाहें तो लगा सकते हैं, अदरवाइज इसको बिल्कुल क्लोज रखना है तो आप बिल्कुल क्लोज रख सकते हैं।
आइए वापस चल के मैं आप बाकी के जो पार्टीशन है, जो ऊपर का पार्टीशन है वो आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ से चलते हैं। जो पोर्च एरिया है हमारा वहाँ पे है सीढ़ियाँ और इस तरीके की जो सीढ़ियाँ हैं आप यहाँ पे बनवा सकते हैं। नीचे काफ़ी स्पेस है गाड़ी खड़े करने के लिए। तो यहाँ से चलते हैं ऊपर और जो दीवारें हैं वहाँ पे हमने चार फीट तक इसको जो टाइलें लगवाई है इसके अंदर शो की है, तो चार फीट तक आप टाइल लगवा सकते हैं इसके अंदर और आगे की सेफ्टी के लिए। ये फ्रंट के अगर यहाँ पे पोर्च जो ममटी है इसमें ग्लास लगा सकते हैं, पूरा में भी लगा सकते हैं, जबकि हमने दो यहाँ पे अलग अलग पैनल लगाए हैं तो वो दो पैनल लगाएंगे तो थोड़ा डिजाइनर लगेगा। अगर आप प्लेन एक सिंपल पूरा रखना चाहें तो वो भी आप रख सकते हैं इसके अंदर। नेक्स्ट जो है हमारा, यहाँ से हम चलते हैं जो फर्स्ट फ्लोर है हमारा। फर्स्ट फ्लोर पे देखिए बाकी कुछ नहीं है, सिर्फ एक ये जो सीढ़ियों को कवर अप किया गया है। यहाँ से आई आइए मैं दिखा देता हूँ। ऊपर चलते हैं और ये बाहर जाने के लिए डोर रहेगा, जो टेरेस है हमारा, टेरेस के ऊपर जाने के लिए यहाँ से दरवाज़ा रहेगा। तो ये है दोस्तों आज का हमारा डिज़ाइन। आशा करता हूँ आपको डिज़ाइन पसंद आया होगा। अगर इस डिज़ाइन में कुछ आपको कमियां लगे तो आप कमेंट करके हमें उसके बारे में ज़रूर बताएं। अगर आप इसको इसके बारे में कुछ खूबियां भी लगती है तो उनके बारे में भी आप हमें ज़रूर बताएं। और इस तरीके के डिज़ाइन हमसे बनवाने के लिए आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर, WhatsApp number पर संपर्क कर सकते हैं। चलिए आज का वीडियो जो हमारा है आपने देखा, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।